Good morning to everyone. तो आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो आज हम आप लोगों के लिए लेकर आए हैं क्लास टेंथ का फिफ्थ चैप्टर पीरियडिक क्लासिफिकेशन का लेक्चर नंबर नाइन, जिसके अंदर की आप पढ़ेंगे कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रुप्स के बारे में। तो जैसा कि पिछले लेक्चर, लेक्चर नंबर एट के अंदर आपने पढ़ा था कैरेक्टरिस्टिक ऑफ पीरियड्स के बारे में, हालांकि जितना भी कंसेप्ट था जो भी है ना काफ़ी अच्छे से आपने सीखा। तो इस लेक्चर के अंदर आप ग्रुप के बारे में जानेंगे कि ग्रुप वाइज हम लोग अगर किसी एलिमेंट के कोई भी ग्रुप हो, जैसा कि एटीन ग्रुप्स होते हैं पीरियडिक टेबल के अंदर, हमने सारे लेक्चर के अंदर करीब करीब ये बातों को बोला है। तो एटीन ग्रुप के अंदर किसी भी ग्रुप में अगर जाएंगे आप तो उसकी क्या प्रॉपर्टी होती है अगर हम उस ग्रुप के अगर नीचे की ओर जाते हैं, तो इस लेक्चर के अंदर यही कुछ हम लोग सीखेंगे, इसके बारे में जानेंगे। तो चलिए बिना देर के हुए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग समझे VALENCE ELECTRON के बारे में कि VALENCE ELECTRON क्या होता है। देखो, अगर कोई भी ग्रुप हो, एटीन ग्रुप के अंदर हम अभी जो बताने वाले हैं एक ही ग्रुप के ऊपर सब कुछ बताएंगे। जैसा कि हमने गु-, जब पीरियड के बारे में बता रहा था तो थर्ड पीरियड के बारे में बता रहे थे, और थर्ड पीरियड के बारे में बताया और हमने कहा कि जब ये जो कंसेप्ट हम आपको बताने जा रहे हैं ये सब आप उस पर अप्लाई कर दीजिए सारे पीरियड्स के ऊपर। ठीक इसी तरीके से हम लोग क्या करेंगे कि ग्रुप में किसी एक ही ग्रुप के बारे में सीखेंगे और वो ग्रुप के ऊपर जो भी कुछ अभी हम बताएंगे वो सारा कंसेप्ट आप सारे ग्रुप, ग्रुप के ऊपर अप्लाई कर देंगे। और जैसे ही आप समझेंगे कि सर ये ग्रुप में आपने ऐसा बताया तो सारे ग्रुप में ऐसा होगा, जहां डिफरेंट होगा या होने की संभावना होगी हम वहां खुद ही बोल देंगे कि नहीं इस ग्रुप में ऐसा कंसेप्ट आप नहीं लगाएंगे, नहीं अप्लाई करेंगे, ठीक है। लेकिन जहां तक हो सकेगा है ना, सारी कंसेप्ट जो होगी वो हम, अ, सेम रखेंगे और सेम ही होता है, हम क्या रखेंगे, ठीक है। तो बिना देर किए हुए चलो स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले बात करेंगे VALENCE ELECTRON की, ठीक है। तो VALENCE ELECTRON की जैसा कि हमने पहले भी डिफिनीशन में आपको बताया, number of electron present in outermost shell, है ना, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन क्या present in outermost shell, outermost shell, most shell. और ये जो देखो ये क्या होता है, तो लिखेंगे कि VALENCE ELECTRON remain same, remains क्या same in group, all group में नहीं है ऐसा होगा कि सब इलेक्ट्रॉन सेम होगा। कहने का मतलब हम क्या कहना चाह रहे हैं पहले उसको समझो। अगर हम फर्स्ट ग्रुप ले लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल से फर्स्ट ग्रुप हम ले लिए, अब फर्स्ट ग्रुप में कौन-कौन आता है, देखो lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम।
ठीक है। इसकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी? टू और वन। इसकी क्या होगी? टू एट वन। इसकी क्या हो जाएगी? टू एट एट वन। इसकी क्या होती है? Two eight eighteen eight one, eight और फिर वन। यहाँ क्या हो जाएगी? Two eight eighteen eighteen eight one, है ना? अठारह छत्तीस, छत्तीस और दस छियालीस, कहाँ गया? अठारह छत्तीस दस छियालीस, छियालीस और आठ चौवन और एक पचपन, सही है ना? टू एट एटीन फिर thirty two eighteen eight one, है ना? देख लो इसको काउंट कर लो, आठ दो दस, अठारह दस, अट्ठाईस बत्तीस साठ दस सत्तर अठहत्तर छियासी एक सत्तासी। तो देखो सब में VALENCY ELECTRON कितना हो रहा है? वन आ रहा है, है ना? तो हमने यही तो कहा कि अगर किसी भी ग्रुप में जाओगे, इन ईच ग्रुप लगा दे रहा है, in each group, each group, प्रत्येक ग्रुप में जो फर्स्ट एलिमेंट का जैसा होगा ना, बिल्कुल वैसा ही सबका VALENCY ELECTRON रहेगा, कोई चेंजिंग नहीं आती है। समझ में आ गया? अब देखो जैसे मैग्नीशियम वाले में जाओगे तो मैग्नीशियम का कॉन्फ़िगरेशन करो टू एट टू, ठीक है। तो अगर ये टू आ गया जो कि फर्स्ट एटम अगर है ये, ऐसे तो है बेरिलियम, लेकिन अब टू आ गया बेरिलियम में टू और टू, अब ये अपना ग्रुप में सब के टू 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 आएगा। जिस ग्रुप में भी आप जाएंगे और जो कॉन्फ़िगरेशन करेंगे और उसके जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे आउटर मोस्ट सेल में होंगे, वो इलेक्ट्रॉन ही रिप्रेजेंट कर देंगे बाकी सब में कितना आने वाला है। लेकिन ये जो है ना वो अलग-अलग ग्रुप में अलग-अलग होगा। फर्स्ट वाले ग्रुप में अगर वन आ गया है एक एलिमेंट का तो सबका वन आएगा, टू आ गया तो टू हो जाएगा, थ्री आ गया तो थ्री हो जाएगा। माने प्रत्येक ग्रुप के लिए फर्स्ट एलिमेंट की जो VALENCY ELECTRON होगी वही उस ग्रुप में सारे एलिमेंट्स की VALENCY ELECTRON होगी। इज दैट ओके? चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इसके बाद बात करते हैं VALENCY की। VALENCY के ऊपर क्या असर पड़ता है, तो लिखेंगे क्या कि VALENCY जो है ना बिल्कुल वैसे ही सेम होगा जैसे इसमें सेम था, ठीक है। VALENCY जो है, पहले तो VALENCY की डेफिनेशन आपको मालूम है, combining capacity, combining capacity of an atom, है ना, ऑफ एन एटम और number of charge, number of charge, number of क्या बाबू, चार्ज, ठीक है। अब VALENCY जो होती है, VALENCY is also remains same, same in each group, same as the first element, first element बिल्कुल फर्स्ट एलिमेंट के जैसा रहेगा। जैसे अगर लिथियम ले लें, सोडियम ले लें, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम और फ्रांसियम, इसकी VALENCY वन आ गई। अगर इसकी VALENCY कितनी आ गई है वन, सबकी VALENCY वन आएगी, क्योंकि सब में number of electrons outer most shell के कितने हैं बाबू, वन, तो VALENCY सबके क्या होते हैं, बिल्कुल सेम आ जाएंगे। कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं सर। इसके बाद मेटालिक कैरेक्टर की बात करें, मेटालिक कैरेक्टर, तो देखो मेटेलिक कैरेक्टर लिखेंगे कि on moving down in a periodic table, group में चलेंगे तो डाउन ही चलेंगे, ठीक है, down in periodic table then metallic character, metallic character is increases, is increases. याद रखेंगे कि मेटालिक कैरेक्टर क्या होते हैं, इंक्रीज करते हैं। कोई दिक्कत? चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो। इसके बाद हम बात करेंगे एटॉमिक साइज की। वैलेंसी के बाद क्या बात करेंगे बाबू, एटॉमिक साइज की, है ना। देखो एटॉमिक साइज के ऊपर क्या फर्क पड़ता है, है ना। एटॉमिक रेडियस के द्वारा ही मेजर किया जाता है एटॉमिक साइज को। Atomic radius of an atom is represent या expressed the size of atom, size of atom, ठीक है ना। और ये हम लोग पिकोमीटर में मेजर करते हैं। पिको इसको मेजर करते हैं बाबू, पिकोमीटर में। और one pico P M is equal to होता है ten to the power minus twelve metre, याद रखेंगे, ठीक है। अब लिख दे रहे हैं कि on moving down in a predictable, in predictable periodic table it is increases. याद है ना हम लोग ग्रुप में क्या पढ़ते थे, I N C R E S C S, I N C R E A S C S. अभी हम लोग क्या पढ़ रहे थे कि पीरियड वाइज जब जाते थे तो साइज छोटा होता था, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं होगा। ग्रुप में जब आएंगे तो देखिए lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, हम चार ही लेते हैं। तो लिथियम की अगर साइज ये है तो सोडियम के साइज ये होगी, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ सेल्स बढ़ रहे हैं। ध्यान से देखिए, तो नंबर ऑफ सेल्स अगर बढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है ना कि साइज भी बढ़ जाएंगे, है ना। जैसे जैसे सेल्स बढ़ रहे हैं वैसे वैसे साइज भी बढ़ेंगे, तो एटॉमिक साइज जो है वो बढ़ जाता है। याद रखना, एटॉमिक साइज क्या हो जाएगा, इंक्रीज करेगा। क्यों इंक्रीज करेगा? तो due to, due to increasing of number of shells, shells बढ़ने के कारण जो है वो साइज जो है वो एटम का धीरे धीरे क्या होगा, बढ़ जाएगा। एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी ऐड कर सकते हो, एंड नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन। कोई दिक्कत? बिल्कुल नहीं। आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
एटॉमिक साइज ये कितना नंबर है? 4 नंबर। इसके बाद हम बात करेंगे केमिकल रिएक्टिविटी की। इसके बाद क्या बात करेंगे? केमिकल रिएक्टिविटी की, ठीक है ना। चलो 5 नंबर में लिख देते हैं हम लोग केमिकल रिएक्टिविटी, केमिकल रिएक्टिविटी। तो देखो केमिकल रिएक्टिविटी जो है वो अपवर्ड टू डाउनवर्ड आओगे तो मेटल साइड में जो है, मेटल साइड में बढ़ेगा, याद रखना। लिख देते हैं कि chemical reactivity, reactivity is increases, increases in metallic side, in metallic side. जैसे लिथियम हो गया, बेरिलियम हो गया और तुम्हारा बोरॉन हो गया, मतलब एल्यूमिनियम वाला, जैसे लिथियम, सोडियम, बोरॉन, एल्यूमिनियम, यहाँ बेरिलियम, मैग्नीशियम, बोरॉन के साथ एल्यूमिनियम। ये साइड जो है ना ये इंक्रीज करेगा, इधर की ओर नीचे बढ़ने पर इंक्रीज करेगा, याद रखना, आई इधर की ओर इंक्रीज करेगा, ठीक है, ये मेटेलिक साइड में है। लेकिन जब हम लोग नॉन मेटेलिक साइड ले लेंगे, कौन कौन सा, जैसे नाइट्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, फ्लोरीन, फास्फोरस, सल्फर और क्लोरीन, तो ये जो नॉन मेटेलिक साइड है ये जब हम ऊपर जाते हैं तब बढ़ता है, मतलब कि नीचे डिक्रीज करेगा, याद रखना। नॉन मेटेलिक साइड में केमिकल रिएक्टिविटी नीचे की ओर डिक्रीज करता है और ऊपर की ओर इंक्रीज करता है, और मेटेलिक साइड में नीचे की ओर इंक्रीज करेगा और ऊपर साइड में डिक्रीज करेगा। कोई दिक्कत? Increases in metallic side and लिख दे रहे हैं it is decreases in non metallic side, non metallic side, ठीक है। अब इसका भी ये लिख लीजिए, ज़्यादा रिएक्टिव होते हैं, ऊपर की ओर जाएंगे स्लोली स्लोली तो, ठीक है। चलो इसका भी स्क्रीनशॉट लो। इसके बाद हम आ जाएंगे नेचर ऑफ ऑक्साइड्स के बारे में पढ़ेंगे। 6 नंबर में नेचर ऑफ ऑक्साइड्स के बारे में पढ़ेंगे कि किस प्रकार के ये ऑक्साइड्स बनाते हैं। Nature of oxides, nature of oxides में पढ़ेंगे हम लोग सबसे पहले कि जो मेटल वाले साइड्स होते हैं वो एसिडिक, ये सॉरी बेसिक बनाएंगे, और नॉन मेटलिक साइड वाले जो है वो एसिडिक ऑक्साइड बनाएंगे। तो लिखेंगे कि metal ऑल मेटल्स, है ना, ऐसा लिख देते हैं कि all metals are form basic oxide, basic oxides and non metal are form acidic oxide. क्या बनाएंगे? एसिडिक ऑक्साइड। याद रखना, मेटल्स वाले पार्ट जो है वो बेसिक ऑक्साइड बनाते हैं और नॉन मेटल्स वाले जो पार्ट्स होते हैं वो क्या बनाएंगे? एसिडिक ऑक्साइड बनाएंगे। कोई दिक्कत? ये कितना नंबर था? सिक्स नंबर था। कोई दिक्कत नहीं। इसके बाद हम लोग सेवन नंबर बात करेंगे इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी की। इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी, ठीक है ना, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी क्या है? तो देखो लिखेंगे कि it is increases, increases down the group. Electropositivity जो है वो इंक्रीज करता है जब हम लोग ग्रुप में जाते हैं नीचे की ओर तक, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी, ठीक है, इंक्रीजेज मतलब कि lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium और फ्रांसियम के पास जाओगे तो इधर की ओर इंक्रीज करेगा, ठीक है। और यही चीज इधर की ओर भी होगा लास्ट वाले में, fluorine, chlorine, bromine, iodine, astatine, तो इधर की ओर इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी इंक्रीज करेगा, याद रखना। इसीलिए ना ये ऑलमोस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव होता है, ऑलमोस्ट इलेक्ट्रोनिगेटिव, क्योंकि ऊपर की ओर बढ़ते हैं और इधर की ओर भी निगेटिविटी बढ़ती है, तो चूंकि लेफ्ट से राइट जाने पे भी निगेटिविटी बढ़ती है और ऊपर की ओर आने पर भी निगेटिविटी बढ़ती है, तो फ्लोरीन कॉमन रीजन में आ जाता है जो सबसे ज़्यादा निगेटिव होता है। यही चीज़ हम लोग इधर की ओर आएंगे तो नीचे की ओर आने पर इलेक्ट्रोनिगेटिविटी, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी बढ़ती है, इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी नीचे की ओर बढ़ेगी, और डाउन उधर राइट से लेफ्ट की ओर आएंगे तो भी इलेक्ट्रोपॉजिटिविटी बढ़ेगी। तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता फ्रांसियम है, लेकिन सीजियम को ऑलमोस्ट माना जाता है, ऑलमोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव मानते हैं। इसके दो रीजन हैं, इलेक्ट्रो, ऑलमोस्ट इलेक्ट्रोपॉजिटिव मानने का दो रीजन है, एक तो कि रेडियो एक्टिव है ये, और दूसरे थी फ्रांसियम रेडियो एक्टिव है, इस कारण से इसको हम लोग निगलेक्ट कर देते हैं। और दूसरा बात कि इसकी जो साइज है ना, इससे बड़ा होता है, सीजियम का साइज बड़ा है, लार्जेस्ट साइज होता है इसकी, याद रखिएगा लार्जेस्ट साइज जो है वो सीजियम का है। हालांकि बुक में फ्रांसियम का दे दिया है लेकिन होता नहीं है, आप नेट पे चेक करेंगे और मैं जो बता रहा हूँ वो तो सही ही होगा, ऐसा थोड़ी है। तो याद रखेंगे सीजियम का साइज लार्जेस्ट होता है फ्रांसियम के रिस्पेक्ट में, ठीक है। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, natures of oxide as well as electropositivity की।
आफ्टर डेट हम लोग बात करेंगे आयोनाइजेशन पोटेंशियल की और ELECTRON AFFINITY की, कि आयोनाइजेशन पोटेंशियल के ऊपर क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है ना। तो यहाँ लिख देते हैं हम लोग सेवन नंबर में, एट नंबर सॉरी, आयोनाइजेशन पोटेंशियल। तो यहाँ है amount of heat consumed by the atom, atom to release electron, release electron. तो आयोनाइजेशन पोटेंशियल की जहाँ तक सवाल है, तो अब देखिए, अब हम बात कर रहे हैं नीचे की ओर आएँगे, है ना। तो नीचे की ओर आएँगे, मान लो कि हम लिथियम ले लें, सोडियम, पोटेशियम, रुबिडियम, सीजियम, यही चार को लेते हैं। तो लिथियम की साइज ये है, सोडियम की साइज ये है, पोटेशियम की साइज ये है और रुबिडियम की साइज ये है, ठीक है, फ्रांसीजियम की साइज ये है, तो इससे थोड़ा सा ये बड़ा। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से यहाँ तो ईजिली रिमूव हो जाएगा, यहाँ थोड़ा क्रिटिकल, यहाँ थोड़ा क्रिटिकल, यहाँ थोड़ा और क्रिटिकल और यहाँ। तो सबसे ज़्यादा हीट ये गेन करेगा, हीट सबसे ज़्यादा गेन ये करेगा और सबसे कम लेस गेन ये करेगा, मतलब ये ईजिली रिलीज करने दे देगा। तो हम लोग लिखते हैं कि आयोनाइजेशन पोटेंशियल है वो डिक्रीज करता है, तो लिख देंगे आयोनाइजेशन एनर्जी, एनर्जी जिसको कि हम लोग पोटेंशियल भी बोल सकते हैं, इज डिक्रीजेज, इज क्या बाबू, डिक्रीजेज डाउन द ग्रुप, है ना। याद रखेंगे आयोनाइजेशन एनर्जी जो है वो ग्रुप की ओर वह क्या होगा, घटेगा। कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आप इसको भी बना लेंगे, इसको भी इस, इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इसके बाद बात करेंगे हम लोग ELECTRON AFFINITY की, कि ELECTRON AFFINITY क्या होती है। अब नाइन नंबर में बात करते हैं हम लोग ELECTRON AFFINITY। ELECTRON AFFINITY ये होता है electron gain tendency, electron gain tendency, ठीक है, मतलब इलेक्ट्रॉन गेन करने की क्षमता। पहले लिख दें कि it is decreases down the group, down the group. जब हम लोग बढ़ेंगे ग्रुप वाइज सारे ग्रुप में तो ये जो है वो घटेगा जैसे जैसे नीचे की ओर आएँगे। बात हम कुछ करते हैं लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और रुबिडियम, ये चार एलिमेंट को ले लेते हैं और बाकी सब में ये ग्रुप में यही लग जाएगा। तो लिथियम की बात करें, अब देखो सबका साइज बनाते हैं, ये लिथियम का है, ये सोडियम का है, ये पोटेशियम का है और ये रुबिडियम का, थोड़ा इससे बड़ा साइज का। अब यहाँ इलेक्ट्रॉन है टाइटली है ना हेल्डेड है या स्ट्रांगली है, स्ट्रांगली हेल्डेड है, हेल्ड हेल्डेड, और यहाँ लूजली है, लूजली हेल्डेड है, ठीक है। तो ये इलेक्ट्रॉन इजीली रिलीज करेगा और ये, ये जो स्ट्रांगली है तो ये थोड़ा सा ईजिली रिलीज करेगा ना, स्ट्रांगली है तो थोड़ा टिपिकली करेगा, सॉरी टिपिकली करेगा, टिपिकली रिलीज, और ये स्ट्रांगली रिलीज करेगा, ये स्ट्रांगली, स्ट्रांगली मेरा बात नहीं है, टिपिकली है तो यहाँ ईजिली हो जाएगा, ठीक है। ये ईजिली रिलीज करेगा तो ईजिली रिलीज करेगा, जाहिर सी बात है ये इलेक्ट्रॉन रिलीज करने की टेंडेंसी ये रखे हुए है। जब ये इसके पास टेंडेंसी है इलेक्ट्रॉन को रिलीज करने की तो गेन तो करेगा नहीं, तो इसीलिए हम लोग लिखते हैं कि जब डाउनवर्ड की ओर आएंगे तो ये जो है वो डिक्रीजेज, मतलब कि डिक्रीज करेगा। Is that okay? तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए। और इस लेक्चर के अंदर जो है इतना ही। जल्द ही हम लोग मिलेंगे मॉडर्न पीरियडिक टेबल के बारे में जो पढ़ रहे थे, ग्रुप और पीरियड्स की जो कैरेक्टरिस्टिक पढ़ रहे थे, इसका हम लोग जो क्या मेरिट है और डिमेरिट्स है, इसका क्या-क्या डिसएडवांटेज और एडवांटेज है, उसको लेकर जल्दी हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में मिलते हैं। तो इस लेक्चर के इतना, अंदर इतना ही, धन्यवाद।